नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में देखने वाले एक ऐसे स्टॉक के बारे में जो लगातार गिरता ही जा रहा है और इन्वेस्टर को परेशान करता ही जा रहा है। तो हम लोग यहाँ पे बात करने वाले SBI Cards and Payment Services के बारे में। प्राइस है लगभग साढ़े सात सौ रुपये के आसपास और अब तक के जो रिटर्न है दो साल की जब से लिस्टिंग हुए तब तक माइनस छब्बीस परसेंट के रिटर्न दे। इसके से जो भी इसमें पैसा लगा है वो छोटे छोटे इन्वेस्टर परेशान हो चुके हैं। देखिए स्टॉक मार्केट में ऐसे ही होता है, जो स्टॉक्स रहते हैं कोई भी लीजिए, यहाँ पे एक ही रेंज में घूमेगा घूमेगा, वापस से उसमें इतनी बड़ी तेज़ी आ जाती है कि आप लोग देखते रह जाते हैं। तो आपने देखा रहेगा जब भी आप कोई भी स्टॉक खरीदते वो स्टॉक लगातार गिरता ही जाता है और आप पैनिक होकर स्टॉक को एग्जिट करते हैं यहाँ पे लॉस में, और जैसे ही यहाँ पे स्टॉक बेचते वापस एक तेज़ी आते। तो हमेशा याद रखें स्टॉक मार्केट में जब भी काम करते जो छोटे इन्वेस्टर जब परेशान हो जाते और स्टॉक मार्केट से एग्जिट हो जाते तो वहाँ पे तेज़ी आते, क्योंकि बड़े लोग इसका फ़ायदा उठाते और स्टॉक को भगाने का काम करते। इसके से छोटे इन्वेस्टर स्टॉक मार्केट में कभी भी पैसा नहीं बनाते, क्योंकि वो क्वालिटी स्टॉक पकड़ते तो है लेकिन वहाँ पे पेशेंस नहीं रखते, यहाँ पे जल्दी से जल्दी यहाँ पे एग्जिट होना चाहते हैं जैसे स्टॉक गिर जाते तब। तो यहाँ पे एस बी आई कार्ड यहाँ पे आने वाले समय में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, आपको टाइम देना पड़ेगा। तो यहाँ पे जो भी सेक्टर में कंपनियाँ काम कर रहे हैं उन्होंने यहाँ पे नया रिकॉर्ड यहाँ पे दर्ज किया है 2023 में। तो नया रिकॉर्ड कौन सा है यहाँ पे हम देखने वाले हैं। नया रिकॉर्ड मतलब क्या होता है, जो पिछला रिकॉर्ड रहता है उसको यहाँ पे ब्रेक करके नया रिकॉर्ड हमेशा बनता है। तो आप लोगों को पता रहेगा इनका जो मेन बिजनेस है क्रेडिट कार्ड सेक्टर में कंपनियां काम करते हैं, जैसे कि यहाँ पे अलग-अलग कंपनी, लेकिन मार्केट में सबसे बड़ी जो कंपनी है वो है H D F C bank credit card में, उसके बाद है यहाँ पे S B I credit card. अभी तक एच डी एफ सी का जो क्रेडिट कार्ड का जो स्टॉक है मार्केट में लिस्टेड नहीं, सिर्फ S B I credit card का स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। इसके से यहाँ पे स्टॉक मार्केट में इनकी मोनोपोली है, सिर्फ बैंकिंग कार्ड सेक्टर में एक ही स्टॉक यहाँ पे अवेलेबल है। इसके से आने वाले समय में एस बी आई कार्ड का इसका बेनिफिट मिल सकता है यहाँ पे इस मोनोपोली का। ये तो है बिजनेस के बारे में। तो लॉजिक क्या है तो आप लोगों को पता रहेगा, अभी तो फिलहाल ई कॉमर्स ऑनलाइन का ज़माना चल रहा है और जो यंग जनरेशन है, मतलब जो नए नए लोग हैं यहाँ पे, जो यंग लोग हैं ज़्यादा से ज़्यादा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का काम कर रहे हैं और यहाँ पे कार्ड का इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके से आने वाले समय में कार्ड का इस्तेमाल बढ़ सकता है और यहाँ पे क्या हो सकता है, अगर कार्ड का इस्तेमाल बढ़ता है जैसे कि शॉपिंग में या फिर आप कहाँ पे भी स्वैप करते हैं तो इसका फ़ायदा यहाँ पे S B I credit card को मिल सकता है, उनका रेवेन्यू बढ़ सकता है। तो यहाँ पे breaking news क्या है, तो यहाँ पे breaking news है कार्ड का जो यूसेज है उस रिलेटेड breaking news है। तो आप लोग पढ़ सकते हैं, credit card spends rise 47% in fiscal year 2023। इसका मतलब क्या है, यहाँ पे जो फिस्कल ईयर 2023 इसमें जो कार्ड का यूसेज है बहुत ज़्यादा बढ़ गए, मतलब क्या हुआ ऑलमोस्ट डबल हो गए, 47% से बढ़ चुका है और जो अमाउंट है 14 ट्रिलियन हो गए। तो देख सकते हैं 14 ट्रिलियन मतलब बहुत ही बड़ा अमाउंट होता है। तो इतना बड़ा यहाँ पे ट्रांजैक्शन हो चुके हैं, आने वाले समय में सोच सकते हैं इसमें इस इंडस्ट्री में कितनी बड़ी ग्रोथ है। तो इसका जो फ़ायदा है एस बी आई कार्ड या फिर जो H D F C क्रेडिट कार्ड है, इनको हो सकता है। लेकिन अभी तो आपको क्या करना है, इसमें अगर पैसा बनाना है तो आपको वेट करना पड़ेगा। पैनिक होकर स्टॉक को बेचेंगे तो बाद में पछता सकते हैं आप लोग यहाँ पे। तो थोड़ा थोड़ा करके पैसा लगा सकते हैं। अगर आप पुराने शेयर रहेंगे तो इंतजार कर सकते हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आने वाले समय में जो स्टॉक है यहाँ पे दो हज़ार रुपये के आसपास जा सकता है कि नहीं। आपको टाइम देना पड़ेगा। स्टॉक मार्केट में इतना आसान नहीं, कोई भी स्टॉक यहाँ पे सात सौ रुपये से डायरेक्ट दो हज़ार रुपये जाने के लिए कम से कम पाँच साल का टारगेट लेके चले तब जाके पॉसिबल है। ये तो था आज का video S B I card as well जो सेक्टर में कंपनियाँ काम कर रहे हैं उनके लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।